अक्षित तृतिया पर दुरलप सुकर्मा योग समीत बन रहे हैं ये पांच शुग संयोग राप्त होगा कई गुना फल नमश्कार मैं हूं सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पीटल सनातन धर्म में अक्षित तृतिया तिति का विशेश महत है इसे अभूज मुहरत भी कहा जाता है असान शब्दों में कहें तो अक्षित तृतिया के दिन बिना किसी जियोतिश्य सलाः के कोई भी शुभकार अप्त कर सकते हैं ये दिन स्वर्ण क्रय के लिए जाना जाता है अते लोग अक्षेत्रितिया पर अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार सोने की खरीदारी करते हैं। इस दिन सोने की खरीदारी करना बेहधी शुब माना जाता है। यह पर्व हर वर्ष विशाक महा के शुक्ल पक्ष की त्रितिया तिति को मनाया जाता है। इस वर्ष 10 माई को अक्षे तरितिया है जियोतिशीयो की माने तो अक्षे तरितिया पर मंगल कारी सुकर्मयोग का निर्मान हो रहा है इसके अलावा कई शुप सईयोग भी बन रहे हैं आईए इन योगों के बारे में आपको विस्तार से बताते हैं देखे विशाक महा के शुक्ल पक्ष की तृतिया तिथी 10 माई को सुभ़ 4 बचकर 17 मिनट पर शुरू होगी और 11 माई को देर राद 2 बचकर 50 मिनट पर समाप्थ होगी अक्षे तृतिया के दिन पूजा हे तू शुब समय सुभ़ 5 बचकर 33 मिनट से लेकर दोपहर 12 बचकर 18 मिनट पर वहीं सोने की खरिदारी हे तू कई शुब योग बन रही हैं जोतिश योगी माने तो अक्षे तृतिया पर मंगलकारी सुकर्मा योग का निर्मान होगा इस योग का निर्मान दोपहर 12 बचकर 8 मिनट से हो रहा है वहीं इस योग का समापन 11 माई को सुभ़ 10 बचकर 3 मिनट तक है सोने की खरिदारी आप सुकर्या योग में कर सकते हैं मही रवी योग दिन बर है जोतिश रवी और सुकर्मा योग को शुब कार्यों के लिए तम मानते हैं साथ ही अक्षे तृतिया पर रोहिनी और मृक्षिदान अक्षत्र संयोग भी बन रहा है जबकि दोपहर 3 मिनट कर किल करन योग भी बन रहा है इसके बाद गर करन का निर्मान शुरू होगा कुल मिला कर कहें तो अक्षे तृत्या पर स्वर्ण खरीदने समेथ शुब कार्य करने ही तू कई शुब संयोग बन रहे हैं खिलाल के लिए इतना ही ऐसी और जनकार्यों के लिए आप देखते रह और ये नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल धन्यवाद